तो नश्राजादियों जैहिंदाथ सभी को आप सभी का सौगत एक्जाम वे दरियन के ऑफिशल यूटू प्लैटफॉर्म पर मेरा नाम है मानस विश्च्रा आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने आया हूँ कि अगर आप आईवी पियस पीयो मेंस परिक्षा की तयारी कर रहे हैं तो आपको कैसे करनी चाहिए मेंस परिक्षा किस तरीके से आती है क्या उसका स्ट्रक्षर होता है कौन से टॉपिक इंपॉर्डेंट होता है कैसी कट उफ जाती है और उसके तैयारी करने के लिए वो important keyword जो जिनकी हमे जानने की जरुवत है वो सारी बात इस शोड़े से वीडियो में आपको बताऊंगा बिना स्किप केस को सुनिएगा पूरा ध्यान से और उसके बाद आप अपनी प्लानिंग बनाना शुरू करिएगा आप चाहें तो इसकी वीडियो का जो जिश्ट है आप उसको पी अपनी में शामिल कर सकते हैं क्योंकि मैंने यह बात बहुत ही रिसेर्च करके आपको बताएगे तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं आज के प्रेशेशन को जो कि यह है आई वी प्यस्प्यों मेंस फुल स्ट्राटेजी और दोहजार चौबिस का तो सबसे पहले मैं आप लो मीडियम ऑफ एक्जामिनेशन क्या क्या होगा और कितना टाइम एलॉट है जासा कि आपको बता है बैंकिंग सेक्शनल टेस्ट सेक्शनल टाइमर पर चलता आप तो अरार्वी में भी हो चुका है तो कहीं न कहीं बैंकिंग पर रिक्षा थोड़ी थोड़ी तव भी होती है इसलिए लोगों को कहीं न कहीं प्रॉब्लम आती लेकिन अगर आप स्ट्राटेजी के साथ कंसिस्टेंटली मैनत करेंगे बिना अपने ऊपर कोई शक्ति है तो 110 परसेंट आप एक्जाम निकाल लोगे समय जरूर लगता है लेकिन हाँ प्रोग्रेस का चार्ट ऊपर जाता है लेकिन मैं आपको बताऊंगा करना क्या है तोडल कोश्चन भाई पैतालिस होते हैं तो रीजनिंग आपकी साथ नंबर के आती पैतालिस कोश्चन की हिंदी इंगलिश दोनों में आपको मिलता है नेट एक घंटे का समय मिलता है यह वाद ध्यान रखिएगा 60 मिनिट आपको 40 मिनिट बिलते हैं पर यह आप तो समय है more than enough है फिर आते हैं डिये और interpretation यहां पर देखो इन्होंने क्वांट्स नहीं बोली है इन्होंने बोले है डेटा अनलसिस और डेटा इंडब्रेटेशन लेकिन फिर भी आपको क्वांटिडिटे अर्टिट्यूट के कुछ चैप्रिस फढ़ने पड़ेंगे तो इसके वह यह प्याइस कोशन आते हैं 35 में से आपको स्टार्ट माक्स मिलते हैं इंग्लिश इंदी दोनों में होता है और इसके लिए आपको 45 मिनिट बिलता है कैल्कुलेशन इसमें हाई होती है लोजिक थोड़ा बहुत लगता है ले इसरी मास से बैंक पीओ नहीं निकाल पाऊगे आप रीब आप बैंक पीओ निकालोगे इन दो सब्जेक के दंप इंग्लिश लैंग्वेज और जनरल एकनोमी और बैंकिंग आवेर्नेस के दंपे जिसमें में लिया आपका मोस्ट लिए आपका करेंट अफ्यर्स सी आपसे तीन गंटा तीस मिनिट ठीक है तो आपको ऑप्शनल प्लस डिस्क्रिप्टियों मिला करके तीन गंटा तीस मिनिट ठीक है नमबर ऑफ कुश्चन 157 हो गए मैंस के नमबर बहुत इंपोर्टेंट होते हैं भी बताऊंगा क्यों अब आपके मन में यह होगा कि सर एक बात दाई है कि क्या-क्या चीजे पढ़ लें जिससे हमारा क्वांटिटेटिव एप्टिटूट तयार हो जाए बहुत अच्छा तो भाईया देखो मैं आपको सीरेसली बता रहा हूं अगर आप बैंक प्यों की तयारी कर रहे हो पहले कभी आपसे नमबर सीरीज पूछा जाता था अब नहीं पूछा जाता है सिंप्लिविकेशन पहले यह सारी चीज़े पूछी जाती ती जो मैं यहां पर स्टार लगा रहा हूं क्योंकि देखो अगर आप डिफरेंट सोर्से से चीज़ों को कलेक्ट करोगे तो वह हर चीज रखते हैं और ऐसा भी बैंक ने आज चक डिक्लेयर नहीं करा है कि मैं ड अभी प्रमण invitedi अभी प्रम इफण अभी पॉर्कीट है क्यों कि हो एक तरम आता है डिआम ज़स स्पीड टाइम इंडिस्रेंस के लग रहे हूं तो कुछ भी हो सकता है इसलिए हम क्या करेंगे यहां पर हम अपने आपको ऐसा प्रिपेर करके चलेंगे कि वह एक ही बार पढ़ना बेपर देना तो जो आपने प्री में पढ़ा है एक बार उन कॉंसेट्स को मगप कर लो और बात खतम करो अब जिसके उपर आपको सॉलिड मेहनत करनी है बहुत जादा वो क्या है डेटा इंटरप्रेटेशन सारे लगाओ चाहे मिसिंग वाले हूं मैं वाले नहीं कह रहा हूं बार वाले लगाओ पाई वाले लगाओ तो मैं यह उमीद क करना हो प्रीम हो आपको बता है πई चार्ट की वैलू को परसंटेज में कैसे कंबन करते हैं परसंटेज को रेル डिगरी में काश्या करते हैं यह मैं मैं पहले से मान करके बेटाओ आप ड्री निकाल क्या है तो आपने डे आई डंग से पढ़ा वानाम निकाली मी पाते तुम चाहे missing हो, चाहे chapter based हो, यह आपको लगानी लगानी एड़ी आई, ठीक है, इसके अलावा जो आपको लगाना है, वो क्या लगाना है, केसलेट, केसलेट की प्राक्टिस करो, कम से कम, एक से दो केसलेट आप डेली लगाई है, केसलेट पर डायरेक कोशन बनते हैं, प्रॉबिल्टी आपको पता होनी चाहिए, प्रॉबिल्टी आपको पता होनी चाहिए, प्रॉबिल्टी से भी कभी कभी statement based कोशन बनते हैं, ठीक से उनके बीचे रिलेशन बताते हैं greater है less than equal to है क्या है ठीक है इसके अलावा simple compound interest permutation combination यह आप लोगों ने पहले से पढ़ लगखा होगा इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है पूरी जान लगा दो missing data interpretation के question करने में chapter based के question को करने में और case template के question को करने में इसके अलावा अगर मैं आगे की बात करूं तो आपके लिए reasoning में important होता है तो reasoning में जितने भी type के sitting arrangements हैं वो सारे लगाना शुरू कर दो अभी तक आप दो variable के लगा रहे थे प्री के लिए अब उनको छोड़ दो अब आप तीन variable और चार variable के लगाना शुरू करते हूं ठीक है पजल्स भी अभी रख आप दो variable के लगा रहे थे छोड़ दीजे तीन और चार variable के लगाना शुरू कर दीजे सिलोजिजम आपके लिए इंपोर्टेंट है सिलोजिजम के अच्छे question only a few only इस साइट के concept को एक पर देखे मशीन इंपूट आपके लिए बहुत इंपूर्टेंट है अगर आपको यह समझ में आता है तो कम से कम डेली एक मशीन इंपूट ज़रूर लगाईए ठीक है data सफिशेंशी के कम से कम पाच question daily लगाईए और वह भी three statement based two statement के काम कतम वह two statement आला आपके लिए important था या clerical की त्यारी कर रहे हो two statement लगा सकते हो पीओ में कम से कम तीन statement आले लगाईए blood relation की puzzle करना शुरू करिए blood relation के arrangement solve करना शुरू करिए nine family member आले question यह होते हैं वह solve करना शु करिए order and ranking का arrangements all करना शुरू करिए double line वाले जो भी आपके method होते हैं double line आले method में प्री के लिए important होते हैं mains के लिए उतने important नहीं होते हैं तो आप इसको चाहें तो ignore यहां पर कर सकते हैं अन्ना practice करने कोई बुराई नहीं है linear sitting arrangement के कम से कम two variable या three variable के question practice करिए इसके अलावा alph नुमेरिक सिरीज आप स्किप कर सकते हैं direction and distance में जो coded वाले question बनते हैं वह वाले प्रैक्टिस आप कर सकते हैं जो पजल वाले question बनते description आले उनको भी आप रैक्टिस कर सकते हो verbal non-verbal आप टोडली स्किप कर सकते हो पिर आगे बरते हैं computer में आपको क्या पढ़ना है तो basic basic चीजे internet के बारे में जान लीजे memory के बारे में जान लीजे keyboard के shortcuts होते हैं उनको देख लीजे computer के full form और abbreviation होते उनको देख लीजे में MS Office कौन सा नया version है कौन सा पहला version है computer hardware software के बारे में operating system बहुत important है question direct बनता है पर में फिर कह रहा हूं बहुत कम बार ऐसा देखा गया है कि computer question बने है लेकिन फिर भी रिस्क मतलो थोड़ा बहुत देख लो networking important is question बनता है computer fundamentals and terminology बस इतना ही आपको देखना है ठीक है इतना ही देखना है Lucent की book आती है और यहन की book आती है आप वहां से इसको बाए करके पतली सी होती है आप वहां से इसको देख सकते हैं वहाँ दाधा परशान हो नहीं ज़रुत नहीं है एक बार की मेहना तो पढ़ लो RRB में ही बहुत काम आईगी 20 question direct आते हैं 20 number 40 question direct आते हैं अब आ कामर आपको नहीं भी आती तो भी काम चलियाएगा one word substitution important phrasal verb के रूप में कभी कोई यूज होते हैं verbal ability में close test आप practice कर सकते हैं daily basis पे ठीक है इसकी practice आप कर सकते हैं comprehension बहुत important आप इसकी practice करिए कोशिश करिए एक से दो comprehension role लगाए और जिसमें से एक जो है वो finance से related होना चाहि है मतलब वो spotting error के question अगर आप practice कर पाने तो आप करिए sentence improvement आप daily basis पे practice करिए sentence correction आप daily basis पे practice करिए पैरा जंबल के पांच-पांच question के दो से daily practice करिए ठीक है mains level के question मता रहा हूं fill in the blanks or close test में से कोई एक ही चीज पूछी जाती है fill in the blanks हो गया double fillers हो गया close test हो गया इन में से को आपको daily practice करनी वो है RC पैरा जंबल यह आपको daily practice करने प्लस आपको reading करनी है daily चाहे दाहिंदू पढ़ो चाहे टाइमस अब इंडिया पढ़ो चाहे एकनोमिक टाइमस पढ़ो दमिंड पढ़ो वायर पढ़ो जो पढ़ना हो पढ़ो लेकिन पढ़ो और daily पढ़ो इसके बा आप जरूर उनको देखा करिए बहुत डिटेल में एक एक चीज को explain करती है नोट्स अपने बनाईए exam with arian.com पर जाहिए वहाँ पर भी आपको current affairs मिल जाएंगे update उटेली बिना कोई error के तो वहां से आप इन चीज़ों को free में कर सकते हो ठीक है financial awareness की book आती अरिहन के आप ले सकते हो general knowledge history quality के direct question नहीं आते हैं आप चाहो तो इसको पूरी तरीके से skip कर सकते हो हाला कि economy के कुछ terms है जो आपको पता होने चाहिए बस और उतना कुछ important नहीं होता है static awareness के कुछ question important होते हैं तो वो भी एमके बांडे सरकी बुक है अरिहन की वहाँ पर आप जाईए static awareness के जो भी points उनको देख लीजे तो डारक कोशन वहां से बनते हाला कि ये question ये portion अब उतना असान नेरा जितना कभी होता था जहां अब लोग देते देवेए पर आप थोड़ा थोड़ा डिफिकल्टी लेवल बढ़ चुका है तो सारा खेल जो है वो इसी पर निर्धारित करता बहुत और कुछ नहीं है तो मतलब इतना कोई बहुत वाली बात नहीं है आप दो चार दो चार दो चार प्राक्टिस कर लो हर आप का काम बन जाएगा इतना बहुत अधर टेंस होने की जरुवत नहीं है फिर बात करते हैं कि सर अगर हमारा मेंस सिकल गया तो क्या होगा फिर भई आपको इंटर्व्यू के लिए बुला जाएगा चालिस परसेंट आपको प्रॉस करना है अगर आप जनरल है 25 परसेंट पर उतना नहीं है अब है तो यार दो शाचातकार दो आपका होगा तभी तो आप चाहिए नहीं तो आप भी नहीं पाएंगे ठीक है तो फिलाल अभी इंटर्वीयर रेंशन नहीं लेते हैं में जमय क्या करना है तो समाप्त करने सो ब्लान के अपना एक दिन भीम शुरू क करना क्योंकि सब्व्य अर्थ हो जाएगा कुछ नहीं आप कर पाएंगे डिटेल ले वस आपको मैंने बता ही दिया है इस से ज़्यादा बताने क्जरूदत नहीं है तो आप डिटेल से ले बश्को आप इसकिप कर दो प्रीवेस ऐर पोशन से वही आपकर डिटेल से लेब अ और कुछ भी नहीं है कि बॉक टेस्स लगाना शुरू करो प्री निकाल करके आयो चोड़ी मुटी बात नहीं है कोई बहुत बली बात नहीं लगाई यह मौक लगाना शुरू करिए अपने नॉलेज को चेक करिए मौक मिरर होता है आपका अपने टाइम को मैनेज करना विदियों में अपने आपको मत इन्रोल करिए कि आपका पूरा दिन बरबाद हो जाए डेवलप करिए रीडिंग हैबिट्स को अभी तक प्री का पेपर निकाल के आप यह बात जान चुके होंगे कि रीडिंग ही सर्वशेष्ट है और सबसे बड़ी बात है पेपर निकाल बार जरूर बैंक का एक्जाम निकालेगे चलो भाई टेक केर बेस्ट आफ लक्स सभी को और आई होब यह वीडियो आपके लिए फ्रूटफुल साबित होगी